आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सूजी और आलू से बना हुआ बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, एकदम सिंपल सी रेसिपी है और टेस्ट में ये बहुत ही लाजवाब है। तो चलिए देर किस बात की स्टार्ट करते हैं सूजी आलू रोल्स। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें चाहिए उबले हुए आलू। तो मैंने ये दो मीडियम साइज़ के आलू उबाल कर छील कर मैश कर कर लिए हैं। आलू एकदम ठंडे हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कुछ सब्जियाँ। तो इसमें जा रही है आधी गाजर, जिसको बारीक कट करके डाला है। और अब इसमें जा रहा है एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ। एक चम्मच इसमें डाल दी है अदरक, घिस के डाला है अदरक को। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए डालेंगे सूजी। तो यहाँ पर ये मैंने आधा कप सूजी ली है, जिसमें से मैं पाँच चम्मच सूजी इसमें डाल दूँगी। तो इस तरीके से पाँच चम्मच सूजी डाल दिए। सूजी बारीक मोटी जो भी आपके पास हो वो आप ले सकते हैं। इस तरह लगभग एक चौथाई कप सूजी हमने इसमें डाल दी है और एक चौथाई कप बच गई है। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं मसाले। तो आधा चम्मच डाल दिया है नमक, एक चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच इसमें जा रहा है धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, इससे कलर अच्छा आ जाएगा इसलिए डाला है। और इसमें हम डाल रहे हैं ये ख़ास मसाला, पाव भाजी मसाला एक चम्मच और आधा चम्मच इसमें डाल दिया है आमचूर पाउडर। अब इसे बहुत ही क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप अरारोट या चावल का आटा भी डाल सकते हैं। अब इसके टेस्ट को और भी बढ़ाने के लिए दो चम्मच इसमें डाल दिए हरे धनिए की चटनी। अगर आप हरे धनिए की चटनी नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें सेजवान सॉस डाल सकते हैं, टमाटो सॉस डाल सकते हैं या फिर बिना सॉस और चटनी के भी इसे तैयार कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अगर इस स्टेज पर आपको ये थोड़ा पतला सा लगे तो आप इसमें सूजी या कॉर्नफ्लावर एक चम्मच और डाल सकते हैं। अब आपको हाथों को ऑयल लगाकर चिकना कर लेना है और इसमें से शेप बनाना स्टार्ट करना है। तो थोड़ा सा डो लिया है मैंने हाथों में और इस तरीके से पहले इसे हम दोनों हाथों के बीच में रखकर चिकना गोल गोल करेंगे और फिर इस तरीके से इसे इस तरह रोल का शेप दे देंगे। इस तरह लंबा लंबा कीजिए और रोल बनाकर तैयार कीजिए। ये देखिए, बहुत ज़्यादा बड़ा या बहुत ज़्यादा मोटा रोल हमने नहीं तैयार किया है। अब इसी तरह हम सबको तैयार करेंगे। और ये पैन में मैंने ऑयल पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल मीडियम हॉट है और गैस का फ्लेम भी मैंने मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें शैलो फ्राई कर रहे हैं। तो इन्हें थोड़ी देर तक सिकने देते हैं और थोड़ी देर बाद हम इन्हें अलट पलट कर अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक सेक कर तैयार करेंगे। एक बार में आपके पैन में जितने रोल आ जाएं आप उतने इसमें रख दीजिए। अब देखिए ये एक तरफ से हल्के से सिक चुके हैं तो मैंने पलट रही हूँ। इसी तरह अलट पलट कर इन्हें हमें अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कर लेना है।
ये नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना तो कितना सिंपल है, आपने देख ही लिया, बहुत ही आसानी से बन जाता है और सारी चीज़ें ऐसी हैं जो घर में आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं। इस नाश्ता को फ्राई करते समय आपको ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम एकदम लो नहीं होना चाहिए या फिर एकदम हाई भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये अंदर तक ऑयल को बहुत सोख लेंगे, ऑयली हो जाएंगे और हाई फ्लेम पर अगर आप इन्हें फ्राई करेंगे तो ये बाहर से सेक जाएंगे, बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसलिए आप इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें ताकि से ये एकदम परफेक्ट तरीके से सिक कर तैयार हों। मैंने इसमें एक चम्मच पाव भाजी मसाला डाला था, उससे ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अगर आपके पास पाव भाजी मसाला ना हो तो आप इसमें मैगी मसाला डाल सकते हैं या फिर चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इन तीनों मसाले में से एक मसाला आप इसमें ज़रूर डालना, बहुत ही टेस्टी ये आपके सूजी रोल बनकर तैयार होंगे। अब देखिए मैंने सभी को अलट पलट कर सेक लिया है, बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है सभी तरफ से, एक जैसे सिक कर ये तैयार हो रहे हैं। तो बस अब ये हमारे जो रोल हैं सूजी के वो सिक कर तैयार हो चुके हैं, तो निकाल लेते हैं इन्हें। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना दिखने में ही। अब सभी सूजी आलू रोल्स को हम निकाल कर प्लेट में रख लेंगे और दूसरा बैच भी इसी तरीके से सेक कर हम तैयार करेंगे। अब इन गर्मा गर्म सूजी आलू रोल्स को आप सर्व कीजिए, क्योंकि नाश्ता का असली मज़ा उसे गर्मा गर्म खाने में ही है। तो मैं यहाँ इन्हें सर्व कर रही हूँ हरे धनिया की चटनी के साथ और सॉस के साथ। आप चाहें तो इन्हें चाय के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। तो अब जब भी मन करे कुछ टेस्टी नाश्ता खाने का तो ये सूजी आलू रोल बनाकर तैयार कीजिए। ये देखिए आपको इन्हें तोड़कर दिखा देती हूँ, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी हैं और अंदर से हल्के से सॉफ्ट हैं। अगर आपको ये नाश्ता पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।